हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है अभिषेक और गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यार android ten के टॉप फीचर्स के बारे में और कैसे आप अपने asus के zenfone max pro M one में उसको यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में सारा प्रोसेस आपको बताऊंगा, फीचर्स बता दूंगा, तो ज़रूर से यार वीडियो को आप एंड तक फॉलो कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूँगा गाइस, हमारे चैनल के ऊपर एक गिव अवे चल रहा है, तो उसमें आप अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल के दे रहा हूँ, जाओ और वीडियो देख लेना और फॉलो कर लेना सारे स्टेप्स को जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाले हुए हैं। उसके बाद आप पार्टिसिपेट कर पाएंगे गिव अवे में। और उसके बाद यार अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर देना ताकि कभी भी मैं ऐसी वीडियो बनाऊँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो गाइस आप यहाँ पर without wasting any time video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एंड्रॉइड का वर्जन टेन है और pixel experience रोम है, अभी एकदम लेटेस्ट वाला बिल्ड मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया है और दिसंबर पाँच दो हज़ार उन्नीस का सिक्योरिटी पैच हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो android ten यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये है अपना android ten q. और यहाँ पे सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं होम स्क्रीन से। तो होम स्क्रीन कुछ इस तरीके की आपको देखने के लिए मिलेगी। सबसे पहले यहाँ पर मैं डार्क थीम को ऑफ कर लेता हूँ ताकि आप क्लियरली यहाँ पर देख पाएँ। तो कुछ इस तरीके से होम स्क्रीन मिलेगी और यहाँ पर आप देख सकते हो आइकन्स कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। और ये जो वॉलपेपर आप देख सकते हो कि मूव हो रहा है जायरोस्कोप सेंसर से, तो कभी भी आप इस तरीके से अपने डिवाइस को मूव करोगे तो वॉलपेपर भी मूव होगा। और नीचे यहाँ पर आपको असिस्टेंट और गूगल सर्च बार देखने के लिए मिलता है। लेफ्ट में गूगल फीड है और यहाँ पर होम स्क्रीन में अगर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको बाकी की सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाएगी। और यहाँ पे हम जाएंगे ऐप ड्रॉअर में तो कुछ इस तरीके से ऐप ड्रॉअर आपको देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा जो android ten के फीचर्स है वो सब यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। और रोम में यहाँ पर आपको ज़्यादा ब्लोट भी देखने के लिए नहीं मिलता है। एफ एम रेडियो यहाँ पर प्रेजेंट है और यहाँ पर वॉइस रिकॉर्डर भी देखने के लिए मिलता है जो कि आपको पिक्सल डिवाइसेस में देखने के लिए मिल रहा था। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे लगी है। सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले जाते हैं यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जैसे ही आप जाओगे सेटिंग्स के अंदर सबसे ऊपर सर्च बार है। यहाँ पे आपको जो आपका जो आईडी वगैरह होती है वो यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट में ये मूव कर देगा। और सबसे ऊपर यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट में हम जाते हैं तो यहाँ पर कुछ नए फीचर्स इंटरेस्टिंग वाले दिए गए हैं। जैसे कि अगर आप इसमें वाईफाई को कनेक्ट कर लेते हैं तो वाईफाई जब भी आपका कनेक्ट होगा जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना है और शेयर पे अगर आप क्लिक करेंगे, जस्ट फिंगरप्रिंट को यहाँ पर एंटर करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको क्यू आर कोड दिखा देगा, जिससे आप अपने वाईफाई को शेयर कर सकते हैं क्यू आर कोड की मदद से दूसरे फ़ोन में। साथ ही आपको यहाँ पर वाईफाई का पासवर्ड भी दिखा देगा android ten में। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है, ये मुझे काफ़ी बढ़िया फीचर लगा था यहाँ पर। और बाकी के यूज़फुल जो फीचर्स पहले भी थे वो सारे अभी भी प्रेजेंट है। कनेक्शन वगैरह में जाओगे तो नॉर्मल बेसिक सेटिंग्स है। ऐप एंड नोटिफिकेशंस में अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पे आप अपनी नोटिफिकेशंस को यहाँ पे देख सकते हो जो भी आपको सारी नोटिफिकेशन आती है। और कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको मेन्यू दिया गया है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं सेटिंग्स पे, और उसके बाद अलर्ट एंड स्लाइड के कुछ ऑप्शन है जो कि android ten में आपको देखने के लिए मिलते हैं, तो वो सब यहाँ पर है, जिसमें आप टर्न ऑन ऑफ कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन वगैरह की इन्फॉर्मेशन है। बाकी एडवांस में काफ़ी ज़्यादा सेटिंग्स आपको देखने के लिए मिल जाती है। बाकी यहाँ पर स्क्रीन टाइम का भी फीचर आपको दिया गया है जो कि डिजिटल वेलबींग है, कौन कौन सी ऐप्स में आप कितने कितने टाइम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर कुछ और बेसिक सेटिंग है, जैसे कि परमिशन मैनेजर है, तो सारी ऐप्स की परमिशन वगैरह आप मैनेज कर सकते हो। उसके बाद अगर हम जाते हैं यहाँ पर बैटरी में, तो गाइस देख सकते हो बैटरी का आइकन आपको यहाँ पर न्यू मिलता है। बैटरी सेवर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसको आप शेड्यूल भी कर सकते हैं। बैटरी परसेंटेज शो करने का ऑप्शन है, बाकी इस पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर थ्री डॉट्स पे बैटरी यूजेज आपको कुछ इस तरीके से दिखा देगा। बाकी बैक चलते हैं तो यहाँ पर एडेप्टिव बैटरी का फीचर भी आपको देखने के लिए मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ये सारे कमाल के फीचर्स हैं। डिस्प्ले में हम जाते हैं तो यहाँ पर आपको ब्राइटनेस लेवल शो करता है android ten के अंदर। पहले यहाँ पर लेवल शो नहीं करता था। नाइट लाइट का फीचर जो कि अच्छे तरीके से काम कर रहा है। डार्क थीम भी है गाइस, और देख सकते हो यहाँ पर डार्क थीम अच्छे तरीके से काम कर रही है, तो कोई इशू नहीं है। सेटिंग्स में भी अप्लाई होती है और सारी सिस्टम ऐप्स में भी यहाँ पर ये काम कर जाती है। लॉक स्क्रीन डिस्प्ले जो मैंने आपको बताया था, double tap to and wake का फीचर भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, जो कि अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है, जिसमें कोई भी इशू आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। उसके बाद गाइस अगर हम जाते हैं यहाँ पर साउंड्स में, तो साउंड्स में कुछ इस तरीके से आपको स्लाइडर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप फ़ोन की रिंगटोन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हो कुछ नया मेन्यू आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, जिसमें माई साउंड्स पे आप क्लिक करके अपनी इंटरनल स्टोरेज और एस डी कार्ड में से सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे पिक्सल साउंड्स में अगर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको अलग अलग यहाँ पे कैटेगरी दी गई है, उसमें अलग अलग यहाँ पे साउंड्स है। तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लीन यहाँ पर यूज़र इंटरफेस लगा है इस बार यहाँ पर android ten का। और यहाँ पर आप देख सकते हो सारे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं बाकी के, और काफ़ी बढ़िया है यार। चलते हैं एक बारी बैक, तो यहाँ पर आपको स्टोरेज का टैब मिलता है, जो कि बेसिक आपको यहाँ पर फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और अभी यहाँ पर हम जाएंगे प्राइवेसी के अंदर, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है android ten का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो परमिशन मैनेजर जो मैंने आपको दिखाया, और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटोफिल वगैरह वाली सर्विसेज वगैरह सब दिख जाएंगी आपको। और लोकेशन के अंदर अगर आप जाते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर ये भी एक है कि यहाँ पर आप अपनी ऐप परमिशंस को डिसाइड कर सकते हो कि कौन सी जो ऐप है उसको यहाँ पर सिर्फ तभी परमिशन मिलेगी लोकेशन की जब आप उसको यूज़ करेंगे, और ऑल the time किस ऐप को यहाँ पर आप परमिशन देना चाहेंगे लोकेशन एक्सेस, तो वो सब यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिक्योरिटी की हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल प्ले प्रोटेक्ट तो है ही, साथ ही सिक्योरिटी पैच भी एकदम लेटेस्ट वाला है फाइव दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन का। और यहाँ पर गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है, यानी कि आपको डायरेक्टली प्ले स्टोर से अपडेट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे android ten के अंदर। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ आपको android ten के साथ देखने के लिए मिलेगी। पैटर्न लॉक मैंने यहाँ पर सेट किया हुआ है। फिंगरप्रिंट की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं तो फिंगरप्रिंट आप देख सकते हो, जस्ट मैं यहाँ पे टैप करूँगा और ये अनलॉक हो जाएगा, जो कि स्टॉक रोम के कंपैरिजन में ठीक है, इतना ज़्यादा कुछ फास्ट नहीं है, बट कभी कभी ये रजिस्टर नहीं करता है क्योंकि मेरा जो बैक पैनल है फ़ोन का वो थोड़ा सा यहाँ पे बाहर निकला हुआ है, थोड़ा सा नहीं काफ़ी ज़्यादा निकला हुआ है, देख सकते हो यहाँ पे। अभी इसकी बैटरी जो है वो मुझे रिप्लेस करानी है, तो इसलिए ये प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है। बाकी फिंगरप्रिंट में ऐसा कोई इशू नहीं मिलेगा। और यहाँ पर हम जाएंगे एक बारी सिस्टम में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जेस्चर्स, अभी जो मैं जेस्चर यूज़ कर रहा हूँ यहाँ से आप बैक कर सकते हो और राइट लेफ्ट दोनों तरफ से आप बैक कर सकते हैं। एंड यहाँ से आपको जिस तरीके से होम पे जा सकते हैं और उसके बाद ऐसे होल्ड करके आप रिसेंट ऐप्स में मूव कर जाएंगे। बाकी एजेस से आप यूँ करेंगे स्वाइप तो इस तरीके से गूगल असिस्टेंट आ जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो ये एक android ten में फीचर दिया गया है, किसी भी एज से आप यूँ करके स्वाइप करोगे तो ये असिस्टेंट आपका एक्टिव हो जाएगा, क्योंकि इस तरीके से आप होल्ड नहीं कर सकते हैं जेस्चर में। तो ये एक फ़ीचर है। बाकी यहाँ पे जेस्चर में आपको दो और जेस्चर यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। एक तो टू बटन नेविगेशन आपको देखने के लिए मिलता है, जिसमें आपको कुछ इस तरीके से मिलता है ट्रेडिशनल वाला। थ्री बटन अगर आपको अच्छा लगता है तो वो भी कर सकते हो। बाकी मेरे को ये काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि मैं के ट्वेंटी प्रो यहाँ पर यूज़ करता हूँ, तो मी you आई वाले जेस्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बाकी यहाँ पर सिस्टम अपडेट्स का भी सेक्शन आपको देखने के लिए मिलता है। और फाइनली अबाउट फ़ोन में हम जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्ड नंबर वगैरह और एंड्रॉइड का वर्जन और सिक्योरिटी पैच आपको एकदम लेटेस्ट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। कुछ इस तरीके से सिस्टम ऐप्स वगैरह भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर कितना बढ़िया एनिमेशन हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। जस्ट आप ऐप्स में यहाँ पे जाते हो तो इस तरीके से ओपन होती है और क्लोजिंग एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है यार। बाकी रैम मैनेजमेंट की हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखो जस्ट मैं यहाँ पे आया और वहीं से यार रैम मैनेजमेंट देख सकते हो कितना बढ़िया रैम मैनेजमेंट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो मेरा फ़ोन है ये तीन जी बी रैम है, तो यानी कि ऐसा भी नहीं है कि ये चार जी बी या छः जी बी वाला मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। मैं आपको क्विकली यहाँ पर दिखाता हूँ। अगर हम जाते हैं इस तरीके से सेटिंग्स के अंदर तो देख सकते हो यार बत्तीस जी बी वाला मॉडल है मेरा। उसके बाद भी काफ़ी बढ़िया रैम मैनेजमेंट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। बाकी गाइस गूगल कैमरे की हम यहाँ पर बात करते हैं तो वो भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूंगा, तो वो ट्राई आउट कर लेना। बाकी जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है क्योंकि स्नैपड्रैगन कैमरा ऐप यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। तो गूगल कैमरा डालने के बाद आपको पता है max pro m one काफ़ी अच्छी पिक्चर्स यहाँ पर क्लिक कर लेता है। तो गाइस मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ये पसंद आया था अपना max pro m one के अंदर android ten. बाकी यहाँ पर क्विक टॉगल्स आप देखोगे तो कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स यहाँ पर है, जैसे कि नाइट लाइट वाला फीचर है और डार्क थीम का टॉगल यहीं पे आपको देखने के लिए मिलता है। स्क्रीन कास्ट का भी है, ग्रे स्केल जो आपका ब्लैक एंड वाइट कर देता है स्क्रीन को, वो फीचर भी आपको यहीं पे देखने के लिए मिल जाता है। और बाकी आप देख सकते हो नोटिफिकेशंस वगैरह कुछ इस तरीके से है। और बाकी यहाँ पर हम वॉल्यूम रॉकर्स की बात करें तो देख सकते हो इस तरीके से मिलता है android ten में ही से आप साइलेंट और म्यूट वगैरह कर सकते हैं। और डायरेक्टली सेटिंग्स में जंप करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और सारे आपके पास कंट्रोल यहीं पे आ जाएंगे। बाकी पावर मेन्यू आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीनशॉट कैप्चर करने का पावर मेन्यू में ही आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो देख सकते हो यहाँ पर रीस्टार्ट वगैरह के भी ऑप्शन है। तो गाइस काफ़ी बढ़िया है, मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पसंद आया। आपको ये कितना ज़्यादा अच्छा लगा है वो आप मुझे बता सकते हो। और इंस्टॉलेशन की हम यहाँ पर बात करते हैं तो गाइज़ आपको कुछ नहीं करना है, आपको जस्ट अपने फ़ोन में यहाँ पर T W R P recovery या फिर कोई भी max pro m one के लिए रिकवरी को इंस्टॉल करना है। अगर आपको नहीं पता है कैसे इसको इंस्टॉल करना है तो इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो मैं बना चुका हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूंगा, तो चेकआउट कर सकते हैं। और एक बार ये आपके फ़ोन में T W R P recovery download हो जाती है तो pixel experience की लेटेस्ट वर्जन को आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद आपको अपने फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज या मेमोरी कार्ड में उसको रखना है। और उसके बाद जस्ट आपको यहाँ पर अपने फ़ोन को कर लेना है पावर ऑफ, जो कि मैं आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ। तो गाइस एक बार ये आपका फ़ोन यहाँ पर कम्प्लीटली पावर ऑफ हो जाता है तो जस्ट आपको volume down button and power button को प्रेस करना है ताकि आपका फ़ोन यहाँ पर T W R P recovery में मूव कर जाए। और बस उसके बाद आपको यहाँ पर जैसे ही बूट लोडर की इन्फॉर्मेशन दिखती है तो बटनों को छोड़ देना है और उसके बाद आपका फ़ोन यहाँ पर T W R P recovery में बूट कर जाएगा एक दो मिनट के अंदर। तो गाइस देख सकते हो हमारा फ़ोन यहाँ पर बूट कर गया T W R P recovery के अंदर। अब मैं आपको बताना चाहूँगा इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको लेटेस्ट फर्मवेयर के ऊपर होना चाहिए। फर्मवेयर का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल के दे दूंगा। अगर आप ओरियो बिल्ड से इस पर ट्रांसफ़र होंगे तो आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी, बट अगर आप पहले वो फर्मवेयर को इंस्टॉल करेंगे जो कि मैं अभी आपको यहाँ पर बताया हूँ कैसे करना है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप स्टॉक रोम पे हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बैकअप में जाना है और सारी चीज़ों को सिलेक्ट करके स्वाइप टू बैकअप कर लेना ताकि आपका बैकअप यहाँ पे आपके इंटरनल स्टोरेज में क्रिएट हो जाएगा T W R P recovery के फोल्डर के नाम से। उस T W R P recovery के फोल्डर को पीसी या किसी मेमोरी कार्ड में मूव कर लेना ताकि आपको बाद में दिक्कत ना आए। और अगर आपको लगता है कि हाँ आपके फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम हो गई है तो जस्ट आपको इंटरनल स्टोरेज में उसको डाल देना है, रीस्टोर पे जाना और T W R P recovery के फोल्डर को सिलेक्ट करना और स्वाइप टू कन्फर्म फ्लैश कर देना। आपका फ़ोन वहीं से जैसा था वैसा ही वापस हो जाएगा। और अगर आप करते रहते हो, माहिर हो इन सब चीज़ों के बारे में, तो आपको क्या करना है, वाइप में जाना है, एडवांस वाइप में जाना है, ये सारी चीज़ों को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। इंटरनल स्टोरेज को आपको सिलेक्ट नहीं करना है क्योंकि इंटरनल स्टोरेज में आप फाइल रख सकते हो या फिर मेमोरी कार्ड में रख सकते हो। इंटरनल स्टोरेज शो नहीं होगी तो यार मेमोरी कार्ड में मूव कर लेना, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। स्वाइप टू वाइप कर लेना। मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ तो मैं आपको यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप इंस्टॉल में जाना हुई है तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे फर्मवेयर है जो कि फाइव एट बिल्ड वाला है, इसको आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और इसको स्वाइप टू कन्फर्म फ्लैश कर लेना। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपको pixel experience को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है आपके इंटरनल स्टोरेज में डालने के बाद, और उसको सिलेक्ट करके स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैं आपको इस तरीके से दिखा रहा हूँ, आपको मैजिक्स नहीं करना है, आपको फाइल यहाँ पर करनी है और स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश करने के बाद आपके फ़ोन में वो इंस्टॉल हो जाएगी। और एक बार ये हो जाती है तो रिबूट पर जाना और रिबूट सिस्टम कर देना और आपका फ़ोन यहाँ पर do not install पे क्लिक करने के बाद बूट कर जाएगा pixel experience में android ten में। अब आप गाइज मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ये जो रोम है अभी ये बीटा सीरीज में है तो थोड़े बहुत बग्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल सकते हैं। अगर आप इसको नॉर्मली ट्राई आउट करना चाहते हो तो कर सकते हो, बाकी डेली ड्राइवर की तरह भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे। पर थोड़े बहुत इशूज़ हैं जो कि मेरे को यहाँ पर फिक्स करने पड़े हैं, जो कि मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे कि पबजी में ये कभी कभी आप एक दो बार स्टार्ट करेंगे तो फोर्स स्टॉप कर देता है पबजी को, और कभी कभी खेलते खेलते फोर्स स्टॉप हो जाती है। तो गेमिंग वाले लोगों के लिए अभी इतना ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है कि आप इसको इंस्टॉल करें।
तो वो एक चीज़ है। बाकी मैंने यहाँ पर कोई मेजर प्रॉब्लम फेस नहीं किया, जैसे कि स्पीकर वगैरह इतने कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी काफ़ी यूजेबल है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। बट एक दो प्रॉब्लम जैसे छोटे मोटे बग्स आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, बट स्टॉक रोम के कंपैरिजन में मच बेटर है, उसमें आपको कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं आएगी। बाकी यार छोटे मोटे चेंजेस जो मैं बताना भूल गया आपको, जैसे कि लॉक स्क्रीन कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलती है, तो वो सारी चीज़ें हैं। बाकी गाइज़ आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे ज़रूर से बताना कमेंट्स के अंदर, और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशंस पे कर लेना, ताकि आप ऐसी वीडियोस को कभी भी यहाँ पर मिस ना करो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।